नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। ANM 9212 भर्ती में ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल यानी 21 अप्रैल की डेट लगी है माननीय सर्वोच्च न्यायालय में सुनवाई के लिए। इसके पहले जब डेट लगी थी 17 फरवरी 2023 को, जिसमें एक कोर्ट ऑर्डर जारी किया गया था माननीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और स्पेशल लीव पिटीशन फाइल करने की भी अनुमति प्रदान की गई थी। आप जब भी केस स्टेटस देखते होंगे तो उसमें आप देखेंगे कि ऊपर डायरी नंबर के बाद नीचे जो है एस एल पी सी करके इसमें दो एस एल पी आपको दिखती होंगी, एक 4001 और एक 4002। ऊपर वाले में तीन रिस्पोंडेंट हैं और इसमें 4002 वाले में दो रिस्पोंडेंट हैं। और इन्हीं रिस्पोंडेंट के लिए नोटिस इशू किया गया था, फोर वीक्स का समय दिया गया था रिटर्नेबल डेट। उसके बाद आयोग की तरफ से और सरकार की तरफ से, आयोग की तरफ से पहले से ही अधिवक्ता नामित हैं, तो उन अधिवक्ता महोदय की तरफ से अपना काउंटर एफिडेविट लगाया गया सुप्रीम कोर्ट में। इसी तरह से सरकार की तरफ से अपीयर होने वाले अधिवक्ता के द्वारा पहले वकालतनामा के माध्यम से बताया गया कि सरकार का पक्ष रखेंगे श्री विष्णु शंकर जैन सर, और उसके बाद उनकी तरफ से भी काउंटर एफिडेविट लगा दिया गया। इसमें एक जो पक्षकार बचे हुए हैं उनकी तरफ से कौन अपीयर होगा ना तो ये स्पष्ट हुआ है अभी तक, और ना ही उनकी तरफ से काउंटर एफिडेविट लगाया गया है। इसी चीज़ को लेकर के यहाँ पर एक नोटिस आप देखेंगे तो इसमें ये बोला गया है कि रिस्पोंडेंट नंबर टू की तरफ से कौन पक्ष रखने वाले हैं। जैसा कि हमने इसके पहले आप सभी को कल के डेट में बताया था कि विभाग की तरफ से भी अपने अधिवक्ता महोदय को अपीयर करवाना है, क्योंकि आप अगर देखेंगे कुल मिलाकर के तो शासन की तरफ से भर्तियों को लेकर के विभाग के द्वारा अधियाचन कार्मिक विभाग के द्वारा होते हुए माननीय आयोग जो कि परीक्षा कराने वाले एजेंसी है, भर्ती का रिजल्ट जारी करना, उसके बाद आगे डीबी कराना, फाइनल मेरिट लिस्ट देना, तो ये सारे कार्य आयोग को करना था। तो इस तरह से इन सभी लोगों को रिस्पोंडेंट पक्षकार बनाया गया है। सिंगल बेंच के कोर्ट ऑर्डर के अनुसार जो याचिकाकर्ता जिनके उनके अपने ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र के आधार पर अगर वे मेरिट में आते हैं तो उनको नियुक्ति मिलनी चाहिए थी, यानी अपने आरक्षित वर्ग यानी ईडब्ल्यूएस के आधार पर उनके अंक कट ऑफ अंक से ज़्यादा हैं, उनके प्रमाण पत्र को वैलिड नहीं माना गया, प्रारूप की त्रुटियां थी जिसकी वजह से आयोग ने उनके चयन पर विचार नहीं किया। उसके बाद सिंगल बेंच के आदेश के अनुसार संबंधित अथॉरिटी तहसीलदार जिनके द्वारा ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र को जारी किया जा किया गया था उनको दोबारा से सही रेक्टिफाइड सर्टिफिकेट जारी करने का आदेश हुआ। और उसके बाद फिर माननीय आयोग को समय दिया गया था, पहले उनको समय दिया गया था सक्षम प्राधिकारी को, उसके बाद आयोग को समय दिया गया था कि उनके अपने मेरिट पे यानी अपने कैटेगरी की मेरिट पर अगर आते हैं तो उनका सिलेक्शन किया जाए। इसके बाद फिर आप देखेंगे आयोग के द्वारा स्पेशल आयोग के द्वारा स्पेशल अपील फाइल की जाती है हाई कोर्ट की डिवीजन बेंच में।
ये जो कुछ भी इस नोटिस के अंदर मैं आपको सब बता रहा हूँ, अभी नोटिस भी आपको दिखाएंगे। तो फिर डिवीजन बेंच में ये बोला जाता है कि आपने उन ओपन कैटेगरी के अभ्यर्थियों को पक्षकार नहीं बनाया है जो कि इन आरक्षित वर्ग यानी इन ईडब्ल्यूएस की सीटों पर जिनका सिलेक्शन हुआ है, यानी कि 277 सीट्स। इसके बाद मामला फिर सुप्रीम कोर्ट में जाता है और उन 277 सीट्स यानी उन ओपन उन ईडब्ल्यूएस की सीटों को जिनको ओपन कैटेगरी में ट्रांसफ़र किया गया था उन पर नियुक्ति पत्र को होल्ड करते हुए शेष की प्रक्रिया वहां पर की जा सकती थी। अब अगर आप आगे देखेंगे तो 17 फरवरी 2023 को सुनवाई हुई थी, उसके बाद 20 फरवरी 2023 को सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर आता है। उसके बाद से अगर आप देखेंगे तो पर्याप्त समय था, उसके बाद का भी समय फरवरी में और फिर पूरा मार्च का महीना, इधर आपका अप्रैल का महीना चल रहा है, जहां पर विशेष अनुमति याचिका स्पेशल लीव पिटीशन सी पर जारी हुए नोटिस की तामील करनी थी रिस्पोंडेंट के द्वारा, जिनके जिनके लिए भी वो नोटिस था। लेकिन इसमें अगर आप देखेंगे तो रिस्पोंडेंट नंबर टू, यहाँ पर देखिए आप, service of notice is complete on all the respondents except respondent number two in S L P C number four thousand one of two thousand twenty three, यानी इनके द्वारा सर्विस ऑफ नोटिस को कंप्लीट नहीं किया गया है। और ये जो नोटिस है असिस्टेंट रजिस्ट्रार जी की तरफ से ये जारी किया गया है। कॉपी आप देखेंगे तो याची के अधिवक्ता, आयोग के अधिवक्ता, सरकार के अधिवक्ता सभी को कॉपी फॉरवर्ड की गई है। यहाँ पर देखेंगे लिस्टेड ऑन 21/4/2023, कल की डेट की डेट के लिए लिस्टेड है मामला 21 अप्रैल के लिए कोर्ट नंबर 15 में और सीरियल नंबर 50 पर, आइटम नंबर 50 यानी सीरियल नंबर 50 पर है। तो यहाँ पर एसएलपी के द्वारा यानी याचिकाकर्ता के एसएलपी के द्वारा जिस प्रेयर जिस इंटरिम रिलीफ के लिए प्रेयर प्रेयर की गई थी और उसी के बाद ये नोटिस जारी हुआ था रिस्पोंडेंट के लिए। जो चीज़ें हमने आप, अभी आपको बताई हैं वही सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं कि 17 फरवरी की डेट में, माफ़ी चाहूँगा, सिंगल बेंच में यहाँ पर आप देखेंगे तो मिस्टर वी के शुक्ला याची की तरफ से लर्न सीनियर काउंसिल अपीयर हुए थे और जो याचिकर्ता होते हैं एक तरह से उन उनके बिहाफ पर ही उनको बा, सारी बातें रखनी होती हैं कि ये हमारा प्रमाण पत्र था जिसको मान्य नहीं किया गया, उसमें क्या त्रुटि थी, क्या सिंगल बेंच का आदेश था, फिर डिवीजन बेंच में क्या हुआ, उसके बाद मामला सुप्रीम कोर्ट में गया। और इसमें जो माननीय आयोग की तरफ से अधिवक्ता अपीयर हुए थे सुप्रीम कोर्ट में, इसमें जो गवर्नमेंट का ऑर्डर है 18 फरवरी 2019 का, 14 मार्च 2019 का। और आप देखेंगे एक जियो की और भी चर्चा की गई थी बीस, दो हज़ार बीस वाले डेट, दो हज़ार बीस वाले ईयर में, जिसमें आप देखेंगे कि एक नियमावली को लेकर के कि जिसमें अगर ईडब्ल्यूएस की सीटें खाली रह जाती हैं तो उनको ओपन कैटेगरी यानी अनारक्षित की श्रेणी में जोड़ा जाएगा, यानी उन सीटों को आगे के रिक्रूट रिक्रूटमेंट यानी भर्ती प्रोसेस के लिए उनको कैरी फॉरवर्ड न करते हुए इसी उसी वर्तमान की भर्ती में ही उन सीटों को अनारक्षित में जोड़ दिया जाएगा अगर ईडब्ल्यूएस की सीटें खाली बचती हैं। तो इसी नियमावली के आधार पर आयोग की तरफ से इन सीटों को यूआर में ऐड करते हुए जो भी सीटें बची हुई थी उन पर सभी अभ्यर्थियों को मौका दिया गया था, सभी वर्ग के अभ्यर्थियों को। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो कोर्ट ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट का वही वाला पैरा है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो टोटल फाइव रिस्पोंडेंट्स हैं in S L P C number four thousand four thousand one और फोर थाउजेंड टू में टोटल यहाँ पर थ्री रिस्पोंडेंट हैं। हमने साथ स्टार्टिंग में तीन और दो बताया था, तो ये आप ऐसे समझ लीजिएगा कि आयोग हो गए, सरकार हो गई, विभाग हो गए, इनके अलावा भी इसमें दो और रिस्पोंडेंट हैं और यहाँ पर तीन रिस्पोंडेंट हैं। टोटल यहाँ पर फाइव और थ्री, दो अलग अलग एसएलपी में। फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि रिस्पोंडेंट नंबर टू यानी यूपी ट्रिपल एस सी आयोग की तरफ से जो उनके अधिवक्ता महोदय हैं, और ये जो है रिस्पोंडेंट नंबर थ्री और respondent number two in S L P C number four thousand one and four thousand twenty three आप टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री। तो इनके जो अधिवक्ता है मिस्टर एम आर शमशाद सर की तरफ से एडवोकेट या कैविएटर, तो इनकी तरफ से एक काउंटर एफिडेविट फाइल किया गया था छः अप्रैल 2023 की डेट में, along with an application for exemption from filing official translation I A number seven one C seven one zero six five of two thousand twenty three. जो अपना केस लिस्टेड हुआ है कॉज लिस्ट में, तो उसमें आप देखेंगे नीचे आई ए आपको दिख जाएंगे, अभी दिखाएंगे आपको। इसी तरह से फिर आप आगे देखेंगे कि बारह अप्रैल को एक वकालतनामा के जरिए मिस्टर विष्णु शंकर जैन सर को अपीयर होना है सरकार की तरफ से, और उन्नीस अप्रैल दो हज़ार तेईस की डेट में काउंटर एफिडेविट यहाँ पर फाइल किया गया रिस्पोंडेंट नंबर वन की बिहाफ पर सरकार की तरफ से in S L P C number four thousand one four thousand two of two thousand twenty three. लेकिन इसमें रिस्पोंडेंट नंबर टू के लिए ये सर्विस ऑफ नोटिस जो है कंप्लीट नहीं हुई है अभी तक। ये उन्नीस अप्रैल की डेट में ये है नोटिस, यहाँ पर आप देखेंगे उन्नीस अप्रैल दो हज़ार तेईस तक। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर seven one zero six three of two thousand twenty three, और ये आपका मामला यहाँ पर कॉज लिस्ट में है। अब कल की सुनवाई में जो कुछ भी हो, लेकिन आपका मामला फाइनल होगा बहुत जल्दी। अब यहाँ पर कुछ जो है तकनीकी, कुछ विधिक जो चीज़ें हैं नहीं समझ में आ पा रही हैं। बाकी उम्मीद तो काफ़ी ज़्यादा है कि कल ही आपका मामला फाइनल हो जाएगा, या फिर उसके बाद हो सकता है कि जल्दी ही आपका मैटर फाइनल हो जाएगा। धन्यवाद।